हेलो दोस्तों एक बार फिर्स है आपका स्वागत है हमारे इस चैनल मामी की रसोई वित हर दीव कौर में आज हम आपके लिए लेकर रहा है बिल्कुली नई डिश जो की सब की पसंदीदा भी होती है दम आलू की सब्जी जी हाँ दोस्तों हमने आज बनाई दम आलू की सब्जी बिल्कुली आस्तान विदी से तो चलिए इसकी रेसिपी हम आपके साथ शेयर करते है इसे बनाने के लिए हमने एक किलो छोटे आलू लिये है एक्दम छोटे साइस के हमने आलू लिये जिससे हमारे दम आलू परफेक् कुछ आलु इघ पाई नगीटिया है कि यह नए लूँ है चिल्के असके बनीगे इसके बाद हम ने इसमें फोक एक पैन में आधर टीस्पून खस-खस डाली है, दो टीस्पून तिल, सफेद तिल और दो टीस्पून हमने इसमें मगज बीज लिये हैं, इन्हें हम मिक्स करके अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे, दीमी आज में, हमें इन्हें हलका ब्राउन होने तक रोस्ट करना है, हमें तीनों ही इंग्रीटियंट्स अच्छी तरह से भुन गए हैं, अब हम इन्हें एक प्लेट में खाली कर लेंगे, और इन्हें ठंडा होने देंगे, जब तक हमारे दीनी इंग्रीटियंट्स ठंडे हो रहे हैं, तब तक हम एक पैन में ओईल गरम करेंगे, हम तोड़ा रहने मारे आलू जिदे हमने दो से टीन बानी से वउच किया था और फोchn से होल किये थे, ताकि यह आलू अंदर तक अच्छी तरह से फ्राइअ हो सकें, सारे हम इसी तरह से फ्राइअ करेंगे, कुछ ईलू के निकाल कर फ्राय करे हैं कभी कभी बच्चों को चिलू वाले अलू पसंद नहीं आते हैं तो आप इनके चिल्के निकाल कर भी इने बना सकते हैं दे piace दोस्तों कुछ इस तरह से सारे आलू हम फ्राय कर लेंगे हमने इन आलूं को भी 10 मिनिट तक धीमी आँच में फ्राइद किया है. अब मेंилась धगकर फ्राइद करेंगे. अब हमारे तीनों इंग्रेदिंट्स थंडे हुगा हैं. इन्हें हम एक मिक्सर ग्राइंडर मेंदाल कर लेंगे. आपकी पास इन में से कोई भी एक इंग्रेदिंट आवेलेबल हो, तो आप वो भी डाल सकते हैं खसकस optional है friends अगर आपके पास खसकस अविलेबल हो तो आप डाल सकते हैं या तो आप तिल अकेलर डालें या आप मगजबीज डालें जो भी आपके पास अविलेबल हो आप वो ingredients डालें और देखे friends एक तरफ हुमारे आलू काफी अच्छी तरह से फ्राइड हो रहे है अब हम इसकी gravy ready करेंगे इसके लिए हमने एक कढाई में ओयल डाला है और हमने इसमें डाली है तीन से चार लॉंग दो से तीन तेज पत्ता और एक टीस्पून जीरा और ओयल भी काफी अच्छी तरह से गर्म हो गया है जीरा कड़कने लगा है अब हम इसमें डालेंगे प्याज प्याज हमने mixer grinder में ग्राइंड कर ली थी हमने तीन से चार मीडियम साइज के प्याज लिये थे जिने हमने mixer में पीस लिया था अब हम इसमें डाल रहे हैं जिंजर गालिक का पेस्ट लेसन अदर का पेस्ट हमने इसमें 2.5 टी स्पून धाई टी स्पून जिंजर गालिक का पेस्ट डाला है इसे हम मिक्स कर लेंगे एक साइट प्रेंट्स हमारे आलू काफी अच्छी तरह से फ्राइ हो रहे हैं देखिए दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं एक हमारा आलू काफी अच्छी तरह से फ्राइ हो गया है पड़ अभी इसे हमें 5 मिनिट और फ्राइ करना है अब हम हमारी ग्रेवी बनाने के लिए इसमें डाल रहे हैं नमक नमक आप स्वाधन उसार डाले अब हमने इसमें डाली है कसूरी मेथी एक टी स्पून गरम मसाला इन सारे इंग्रीडेंट्स को मिक्स कर लेंगे और हम इने धक कर भुनेंगे देखिए दोस्तों 2-3 निट बाद धक्कन हटाने के बाद हमारा मसाला कुछ इस तरह से दिख रहा है काफी अच्छी तरह से भुन रहा है हम इसे मीडियम से लोग की फ्लेम में भुन रहे हैं अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले हमने इसमें 1.5 टी स्पून हल्दी डाली है 2 टी स्पून लाल मिर्च पाउडर 2 टी स्पून धनिया पाउडर और 1 टी स्पून हमने इसमें डाली है कश्मीरी लाल मिर्च हम इसे मिक्स करके कुछ तरह भुनेंगे देखिए दोस्तों, तिली, खस-खस और मगज बीच का जो पाउडर हमने रेडी किया था, अब हम वो डालेंगे इसमें. तीन टीस्पून हमने इसमें मिक्स पाउडर डाला है, जो कि हमने तिल, खस-खस और मगज बीच से बना कर रेडी किया था. इसे भी हम मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें डाल रहे हैं घर की फ्रेश मलाई, आप चाहें तो बाजार की सबजियों वाली क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, हमने इसमें दो टीस्पून घर की फ्रेश मलाई यूज़ की है, अब हम इसे मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, और अब हम इसे में डाल रहे हैं टमाटर की प्योरी, जो हमने 3-4 मिडियम साइज के टमाटर लिये थे, इन्हें हमने मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करके इसकी एक प्यूरी रेडी करी थी इसे भी हम मसाले में डाल देंगे दोस्तों यह बहुत ही आसान तरीके से बनाईवी दम आलू की सब्ची है आप इसे एक बार जरू ट्राइ कीजिए हमने सारे इंग्रीटेंट्स वही यूज किया है जो आम घरों में इसली अवेलेबल होते है देखे दोस्तों हम इसे ढखकर भुनेंगे और इसके बाद हमारे आलू काफी अच्छी तरह से फ्राय हो गए है अब हम इने एक प्लेट में निकाल रहे हैं देखे फ्रेंड्स नए आलू आप चिलके के साथ बनाएंगे तो यह और भी जादा स्वाधिस्ट बनेंगे पर यह ऑप्शनल है आप चाहें तो इसके चिलके निकाल कर भी बना सक सकते हैं और हमारी ग्रेवी लगभग रेडी हो रही है इसमें हम डाल रहे हैं दो टीस्पून दही हमने फ्रेश घर का दही यूज़ किया है आप चाहें तो बाजार का दही भी यूज़ कर सकते हैं इसे भी हम ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम धककर भुनेंगे पांच ने धककर भुनने के बाद हमारी ग्रेवी कुछ इस तरह से दिख रही है काफी खूपसूरत और सारा तेल इसका उपर आ गया है मतलब हमारी ग्रेवी भुन गई है अब हम इसमें डालेंगे फ्राइ किये हुए आलू देखें दोस्तों हम सारे आलू इस तरह से इसमें डाल देंगे और फिर हम इसे ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेंगे हम सारी ग्रेवी के साथ सारे आलू को मिक्स कर लेंगे और पांच मिनिट इसे भुनेंगे पांच मिनिट बुरने के बाद हमारे आलू कुछ इस तरह से दिख रहे हैं सारी ग्रेवी के साथ काफी अठी तरह से मिक्स हो गया है सारा मसाला आलू के साथ मिक्स हो गया है अंदर तक हमारी ग्रेवी की थिकनेस के अनुसार हम उसमें पानी डार रहे हैं हमने उबला गरम पानी लिया है देखिए दोस्तों इस तरह से हमने इसमें पानी डाला और थोड़ी इसकी जो ग्रेवी थी वो थोड़ी थिन हो गई है जो इसकी थिकने से हो आमने कम कर दी है आप अपनी ग्रेवी अपने अनुसार थिक या थिन कर सकते हैं आप आपको अपनी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी कैसी रखनी है उसे साबसे आप इसमें पानी डाल सकते हैं देखिए दोस्तों दो से तीन मिनट ग्रेवी में डालने के बाद हमारे आलू एकदम रेडी हो गए हमारी दम आलू की सबजी बनकर रेडी है अब हम इससे निकाल लें देखिए दोस्तों हम एक बड़े से बावल में इसे सर्व कर रहे हैं हम निकार रहे हैं सारी दम आलू की सब्जी तो देखा आपने 10 मिनिट में हमारी सब्जी बनकर हमने रेडी कर ली है और वो भी बिल्कुल कम इंग्रीटेंट्स में जो सारे किचन में अविलेबल होते हैं अब हम इसे गार्णिश करने के लिए इसमें उपर से हाला धनियर डाल देखे दोस्तों बहुत ही खुबसूरत दिख रही है हमारी दम आलू की सब्जी और हमने इसे एक थाली में सजाया है दम आलू की सब्जी रायता, सलाद, पापड, रोटी और चावल के साथ आप इसे सर्फ कर सकते हैं, यह आसान रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू फर वाच चे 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 लिए